हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back to the channel Perfume Guru once again. आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं the much awaited इत्र या attars from the house of Gulab Singh Johrimal. Gulab Singh Johrimal एक जाना माना नाम है परफ्यूम इंडस्ट्री का, और इनके ऊपर हमने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी। ये एक बहुत ही पुरानी विरासत है हिंदुस्तान की, हमारे खूबसूरत देश भारत की। हमारा जो लाजवाब खुशबुओं का इतिहास है, वो ऐसे ब्रांड्स ने जिन्हें हम थोड़े से you know style stylish रूप में हाउसेस कहते हैं, और या ऐसे आर्टिजनल वर्कर्स कह लीजिए, जो नेचुरल फूलों से उनके अर्क निकालते हैं या उनके इत्र निकालते हैं और हमें ऐसी बेहतरीन नायाब कुदरती खुशबुओं से मिलवाते हैं। उनमें से एक घराना है Gulab Singh johrimal का। तो इन्होंने बरकरार रखा है हमारे इस प्राचीन कला को, प्राचीन एक बेहतरीन खुशबुओं के कल्चर को, जो हमारे देश के लिए एक बहुत ही यूनिक चीज़ है। हम गए थे चांदनी चौक पर, जो इनका सबसे पुराना दुकान है, तो शायद दो तीन वहाँ पर चांदनी चौक में इनकी दुकान है। एक जो सबसे पुराना दुकान है, जहाँ पर जाकर ऐसा लगता है कि हम इतिहास के पन्नों को पलट रहे हैं। एक ऐसा एटमॉस्फेयर है। एक तो यार चांदनी चौक की जो ज़िंदगी है, चांदनी चौक पर रहकर जो इंसान महसूस करता है, ऐसा लगता है कि हम बहुत ही पुराने मतलब हिस्ट्री में कहीं खो गए हैं। वो दिल्ली जो एक अपने नए रूप में, नई दिल्ली में जो हमें मॉडर्न जो लाइफस्टाइल दिखती है, जो कॉस्मोपॉलिटन लाइफ दिखती है, उससे बिल्कुल अलग है। वहाँ पर आपको पुराने पुराने लोग मिलेंगे, पुराने कलाकार मिलेंगे, कारीगर मिलेंगे, बहुत ही मज़ा आता है। वहाँ पर इनकी जो दुकान है वो अपने आप में एक अनुभव है। अगर आप लोगों ने हमारा वो वीडियो नहीं देखा है, प्लीज़ उसे देखिए। वो एक एमेच्योर, एक इंडिपेंडेंट प्रयास था, बिल्कुल भी स्क्रिप्टेड नहीं था। इनफैक्ट हमने कोई भी इंटीमेशन नहीं दिया था इनको। और वहाँ किस्मत से जो गांधी परिवार के करंट कह लीजिए कि जो ओनर हैं और जो इंचार्ज हैं, वो वहाँ पर थे। I think Mukesh साहब, या मैं नाम अगर मिस कर रहा हूँ तो मुझे क्षमा करें। तो हमने उनसे बात की और ऐसे ही you know हल्के में बातचीत जैसी होती है, करते करते हम रूबरू हो गए। उन्होंने हमारा इंटरेस्ट देखा और उन्होंने खुले में छोड़ दिया। हमने, मैं और जाकिर भाई थे। जाकिर भाई को आप सब लोग जानते हैं, उनके काम के थ्रू, उनकी खुशबुओं के थ्रू और उनके टैलेंट के थ्रू।
तो वो खुशबुओं का जो ख़जाना इतने सालों से कैद था, उन पिटारों को हमने खोला और कहीं ना कहीं उसने एक खुशबुओं का पूरा संसार आपके सामने ला कर रख दिया। और मुझे लगता है कि मेरे वीडियो के बाद इतने लोगों ने वीडियोस बनाए Gulab Singh johrimal जी के यहाँ जाकर, और उन्हें एक पहचान मिली फिर से। और ये पहचान मिलना ज़रूरी थी क्योंकि वो एक कला मेरी नज़र में मुझे ऐसा लगता था बचाना बहुत ज़रूरी था, और आज हम उसको लेकर बहुत ही ज़्यादा गर्व महसूस करते हैं और एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है वो। मुझे लगता है कि हर एक इंडियन यूथ को, अभी आप देख रहे हैं जो कल्चरल रेवोल्यूशन अपने देश में आया है और जिस मास स्केल पर आया है और सोसाइटी की जिन लेयर्स को इसने छुआ है, it is like a soft nationalism, you can say a soft version of healthy patriotism, and it is giving life to the people who were, you know, previously unrecognized for their work, for um, their discipline in uh, traditional arts. तो उन लोगों को यार जो एक्सपोजर मिला है, जो एक uh, दिल की बात कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा समय ले रहा हूँ पहले के जैसा, मुझे बहुत खुशी होती है ऐसे लोगों को सपोर्ट करने में। और इतने सालों बाद फिर इन्होंने मुझे कांटेक्ट किया और मुझे अपने कुछ इत्र के सैंपल्स भेजे। मैं बहुत खुश था और मैंने खुशी-खुशी इनको हाँ कह दी। और ये सारे सैंपल्स मेरे पास हैं, चार बॉक्सेस हैं और कुछ इस तरीके से इन्होंने बॉक्सेस को भेजा है। सिंपल सी प्रेजेंटेशन है और ये काफ़ी महीनों से मेरे पास है। बदकिस्मती से मैंने इनका रिव्यू नहीं बनाया था, आप लोगों तक मैंने ये खुशबुएं नहीं पहुंचाई थी क्योंकि आप लोगों को पता है वो लाइव सेशंस में मैं बता चुका हूँ, घर पर जो परिस्थितियाँ थी उनको आ, थोड़ा सा सपोर्ट की ज़रूरत थी, तो मैं थोड़ा चैनल से अपने एब्सेंट था। तो ये जो सेंट्स हैं बेहतरीन हैं, अपने आप में बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन ये वो Gulab Singh johrimal के ओरिजिनल जो उनकी जो पेशकश है, जो ओरिजिनल उनकी कला है, उसको एक्सप्लोर नहीं करते हुए फ्रेंच या फैंसी अतर्स या मॉडर्न परफ्यूम लवर्स को दिमाग में रखकर ये पूरा कलेक्शन बनाया गया, जिसमें ज़्यादातर इंस्पिरेशंस हैं। मुझे ऐसा लगा कि जो अपने पॉपुलर नीश या Designer सेंट्स हैं जो बड़े अच्छे हैं, बड़े पॉपुलर हैं, उनको इन्होंने आपको इतर के रूप में प्रेजेंट करने की कोशिश की है, which is much appreciated and it is the need of the hour. और ये चीज़ काफ़ी दिनों से चलता आ रहा है, ऐसा नहीं कि इन्होंने पहली बार किया है, बट मुझे लगता है कि जो क्वालिटी है ऑयल्स की काफ़ी अच्छी है और इसमें से कुछ जो मुझे पसंद आए और कुछ नहीं पसंद आए उनकी मैं बात करना चाहता हूँ। इस कलेक्शन में चार चार यानी कि आठ इत्र हैं। मैं कुछ की बात करूंगा, कुछ को मैंने बहुत अच्छे से टेस्ट किया है, कुछ को अभी मुझे टेस्ट करना बाकी है। जैसे कि ये देख सकते हैं, इस तरीके से अंदर येलो सेलोफेन टाइप के पेपर में रैप था। ऑर्किड गोल्ड, इसको मुझे रिव्यू करना अभी बचा हुआ है। बाकी जो मुझे अच्छे नहीं लगे पहले उनकी बात कर लेते हैं। ये है एग्जॉटिक नेरोली। बाकी प्रेजेंटेशन आप देख सकते हैं, बड़ा सिंपल सा है। तो एग्जॉटिक नेरोली की जो खुशबू है, नेचुरली नेरोली जो है वो हमारे जो बिटर ऑरेंज होता है उसकी खुशबू होती है। यानी कि समझ लीजिए कि संतरे की, संतरे के छिलके जैसी खुशबू उसका ये एग्जॉटिक नेरोली है। और मैं एग्जैक्टली नहीं कह सकता हूँ कि ये किस परफ्यूम से इंस्पायर्ड है, बट दो नेरोली फ्रेगरेंसेस जो फेमस हैं परफ्यूम लवर्स के बीच में अक्रॉस द ग्लोब, उनका नाम बता देता हूँ। एक है नेरोली पोर्टोफिनो टॉम फोर्ड का, जो एक बेहतरीन फ्रेग्रेंस है लेकिन बहुत ही शॉर्ट लास्टिंग फ्रेग्रेंस है। दूसरा जो पॉपुलर नेरोली फ्रेग्रेंस है वो है डोल्चे एंड गबाना का I think forever blue या समथिंग जो भी उसका नाम था। वो फ्रेग्रेंस बहुत सालों पहले मैंने इस्तेमाल किया हुआ है कॉलेज के डेज़ में। इनफैक्ट जो फीमेल वर्जन था वो इस्तेमाल करता था क्योंकि उसकी खुशबू बहुत ही अच्छी थी। तो आई थिंक फॉरएवर ब्लू या व्हाटएवर जो भी नाम है उसका, जो ब्लू कलर की बॉटल में आता है, ब्लू कैप होती है उसकी और फ्रॉस्ट फ्रॉस्टेड ग्लास टाइप की जो बॉटल है उसकी, तो वो एक अच्छी काफ़ी पॉपुलर नेरोली बेस्ड खुशबू थी। और उसके बाद आता है अपना of course Mediterranean neroli from the Ferrari collection, बहुत ही पॉपुलर, और भी बहुत सारे हैं ये पॉपुलर वाले। तो ये एक सिंपल सी जेनेरिक सी सिट्रसी सी खुशबू लगी मुझे, जिसमें झांस है बर्गामोट वाली, थोड़े से एब्स्ट्रैक्ट वुडी नोट्स हैं, थोड़ा बहुत वो लग रहा है हाँ कि हाँ नेरोली की झलक है, मिक्स्ड विथ अदर नोट्स। तो डेफिनेटली ऐसा लग रहा है कि वो डोल्चे एंड गबाना के फ्रेग्रेंस से इंस्पायर्ड हो। बहुत ही ज़्यादा अपीलिंग नहीं लगा मुझे, सिंथेटिक लगी इसकी क्वालिटी। और नेरोली वो बड़ा, क्योंकि मेरा एक फेवरेट नोट है फ्रेग्रेंस में, one of the most favourite citrus uplifting है उसकी खुशबू होती है, वो चीज़ यहाँ पर नहीं मिली, वो चीज़ मिसिंग है। सो इसको मुझे ऐसा कहीं ना कहीं लगा कि थोड़ा घर के डोमेस्टिक जो सिट्रस कहते हैं वो रूम फ्रेशनर्स, बाथरूम स्प्रेज, लगभग उस टाइप की एक फील है जो मुझे अच्छी नहीं लगी। So for the for for me this was not a good one. फिर आते हैं सुपरस्टार। ये जो ट्रांसपेरेंट टाइप की जो जो इत्र होते हैं ना, ये थोड़े से कमज़ोर होते हैं दोस्तों। मैंने देखा है कि इनकी क्वालिटी वगैरह भी जो है एवरेज टाइप की होती है। एक जनरल स्टेटमेंट है, प्लीज़। चंदन भी इसी रंग का दिखता है, कंफ्यूज ना, हल्का सा येलोइश टिंज है इसके अंदर।
अगेन एक टिपिकल Designer फ्रेग्रेंस जैसे कि दियोरम स्पोर्ट, जैसे डाविडॉफ कूल वाटर, जैसे कि डाविडॉफ चैंपियन, उस तरीके की खुशबू है। और ये जो खुशबू है दोस्तों, एक सिंपल सी सिट्रसी, सीडावुड, आइसोई, इस टाइप की खुशबुएं मार्केट में काफ़ी पॉपुलर है। C K one, fresh out of the shower smell, अगर आपको उस तरह की खुशबुएं पसंद है तो एक कपड़ों पर लगा सकते हैं। इट इज़ डिसेंट. और एंट्री लेवल वाइल्ड स्टोन की जो हाइड्रा वगैरह जो फ्रेग्रेंसेज आते हैं उनसे आप इसको कंपेयर कर सकते हैं। So basically it's a citrus oceanic kind of fragrance. और जिनको इस तरीके के फ्रेग्रेंसेस पसंद हैं उनको अच्छा लगेगा। नेरोली, हल्का सा जास्मिन का टच, थोड़ा सा सैंडलवुड सिंथेटिक सा, थोड़ा सा हल्का सा मस्क, थोड़ा सा एम्बरग्रिस टाइप की खुशबू और थोड़े से इसमें ब्लूइश एलिमेंट्स जो एम्ब्रॉक्सन वगैरह इस्तेमाल करके लाया जाता है। So overall a decent fragrance, specially for those people जो ऐसी फ्रेंच खुशबुएं लगाना चाहते हैं, पॉपुलर Designer समर सेंट्स लगाना चाहते हैं। समर और विंटर के लिए खुशबुएं अलग होती हैं दोस्तों, तो उनको ये फ्रेग्रेंस पसंद आएगा। If you love C K one, if you love Davidoff cool water, if you love even Creed Aventus, तो ये खुशबू वहाँ पर बैठती है। प्रॉब्लम ये है कि ऐसे फ्रेग्रेंसेस जो सिट्रस बेस्ड इत्र होते हैं बहुत ज़्यादा लास्ट नहीं करते, तो ये एक मेरी कंप्लेंट इस फ्रेग्रेंस से रहेगी जितने भी इस तरीके के सिट्रस बेस्ड फ्रेग्रेंस है। फिर आते हैं एक पॉपुलर बकरा रूज। कौन सा ऐसा ब्रांड है जिसने इस फ्रेग्रेंस को क्लोन करने की कोशिश नहीं की? एक बड़ा ही मॉडर्न मास्टरपीस मैं कहूँगा। बहुत सारे कॉम्प्लेक्स इंग्रेडिएंट्स नहीं थे इसके अंदर, बहुत ज़्यादा मस्क वगैरह नहीं था, पचुली, सैंडलवुड, एग्जॉटिक टाइप की खुशबुएं नहीं थी। तो दोस्तों ये है बकरा रूज का क्लोन बरकर 540। तो मुझे बताते हुए ना ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मैं उस Gulab Singh johrimal के उस ओरिजिनल फॉर्म को जिसकी वजह से हम उन्हें जानते हैं, या फिर जैसे अपने एम एल राम नारायण हो गए, एस मोहम्मद आयुब याकूब परफ्यूमर्स हो गए, जो ओरिजिनल परफ्यूमर्स हैं इंडिया के, जो art of classic fragrance making को अलाइव रखे हुए हैं, वो चीज़ मैं यहाँ पर मिस कर रहा हूँ। लेकिन एट द सेम टाइम मुझे ये भी लग रहा है कि ठीक है, जो बजट परफ्यूम लवर्स हैं, जो अच्छे बजट ऑल्टरनेटिव्स चाहते हैं अच्छे फ्रेगरेंसेस के, स्पेशली वो लोग जिनका बजट कम है और जिन लोग जिन लोगों को अल्कोहल लगाने से प्रॉब्लम है, उन लोगों के लिए अच्छे ऑल्टरनेटिव्स। और बाकरा रूज एक ऐसी खुशबू है, एक इतना बढ़िया स्वीट मस्की सेंट है, मस्क रिजाली के अंदर और थोड़ा सा लग्जूरियस आइटम्स डाल दिया जाए तो ये खुशबू निकलेगी।
हाँ, ये बिल्कुल मुझे बकरा रूज 540 की याद दिलाता है। काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग फ्रेगरेंस भी है। मीठी चाशनी, वाइट मस्क, क्लीन स्वीट, बिल्कुल धुले हुए कपड़ों के अंदर से जो डिटर्जेंट की जो खुशबू आती है, जो पोस्ट वॉश, वो खुशबू आपको यहाँ पर मिलेगी। उसके अंदर थोड़ा सा एक मस्की एलिमेंट दिया गया है, थोड़ा सा जास्मिन का टच दिया गया और सीडर वुड का एक बेहतरीन टच है जो आपको ओरिजिनल बकरा रूज 540 में मिलता है। स्वीट, प्यारी सी मीठी सी खुशबू जो बहुत ही ज़्यादा अपीलिंग है, बहुत ही ज़्यादा यूनिसेक्स है। आप अपनी फीमेल फ्रेंड्स को, अपने घर में जो भी रिलेटिव्स हैं, जो फीमेल रिलेटिव्स हैं, उनको भी गिफ्ट कर सकते हैं। Women will love this scent. और as a modern gentleman you can also wear this fragrance. ये एक ऐसा सेंट है जिसको आप actually formal tie suit event पे लगा कर जा सकते हैं। बड़ा ही डिग्निफाइड सा प्यारा सा इसका अल्योर है और यूरोपियन सेंसिटिविटी को सेंसिटिविटी को दिमाग में रखते हुए मुझे लगता है कि काफ़ी एक लाजवाब फ्रेगरेंस है। बिल्कुल अलग इसकी खुशबू है, बिल्कुल प्यारी सी खुशबू है। इसके क्लोन्स मार्केट में बहुत ज़्यादा है। बाकरा रूज 540 आप सर्च कर लीजिए, हज़ार से क्लोन्स मिल जाएंगे आपको। अरमाफ का जो क्लोन है वो पाँच हज़ार या सॉरी तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार के आसपास आता है, बट ये फ्रेगरेंस आपको पाँच सौ चार सौ रुपये में मिल रही है, which I think is a beautiful thing. और सबको एक मौका मिल जाता है इन फ्रेगरेंसेस को टेस्ट करने का, और ये एक अच्छी चीज़ है। एंड I feel जो बजट परफ्यूम लवर्स हैं, स्पेशली जो हमारे यंग एज ग्रुप 20 के आसपास वाले या 20 के नीचे वाले, they are going to have a ball with these scents. Now let's come to some of the most exclusive scents, some of the more luxury kind of scents. इसमें आता है, इसमें दोस्तों चार हैं। मैं रॉयल वुड सिदार से सबसे पहले शुरुआत करना चाहता हूँ। नॉट सो गुड, इतना कुछ समझ में नहीं आया कि ये फ्रेगरेंस एक्चुअली क्या करना चाहता था। मुझे ऐसा लगा कि क्रीड का एक बड़ा ही पॉपुलर फ्रेगरेंस है ऊद। क्रीड का भी एक ऊद फ्रेगरेंस हमारे टाइम में बड़ा पॉपुलर था, आई थिंक रॉयल ऊद या समथिंग जो भी नाम था उसका, तो डेफिनेटली उससे इंस्पायर्ड है। लोमानी का भी एक फ्रेगरेंस आता है, I think Lomani black, which was inspired by royal oud from the house of Creed. ये उस तरीके का ऊद नहीं है जो एनिमलिक है या फिर डार्क मस्की टाइप का, हल्की सी झलक ऐसा लगेगा कि जैसे हमारे यहाँ मसाले यूज़ होते हैं, स्पेशली हींग की खुशबू, थोड़ा सा उसमें जो नागरमोथा की खुशबू मिला दीजिए, हल्की सी पचूली मिला दीजिए, और बाकी जो एलिमेंट्स थे रॉयल ऊद में वो मिला दी जाए, वनीला वगैरह, तो ये खुशबू निकलेगी। बिल्कुल वैसी खुशबू है।
थोड़ा सा ब्लैक पेपर टाइप की, पेपरी टाइप की खुशबू। और मुझे लगता है कि जो रॉयल ऊद के लवर्स हैं उनको अच्छा लगेगा। मुझे ये फ्रेगरेंस उतना अच्छा नहीं लगा। रॉयल ऊद क्रीड का मुझे कुछ खास कभी नहीं लगा था, because तब तक मैं ऊद में, ऊद के सब्जेक्ट में काफ़ी गहराई से कूद चुका था अंदर और काफ़ी कुछ मैंने एक्सप्लोर कर लिया था। तो ऊद पे मैंने जितनी बातें की हैं शायद किसी ने की होंगी और शायद कभी कर पाएंगे। तो ऊद मेरे लिए अपने आप में एक सब्जेक्ट बन गया था, एक बहुत ही बेहतरीन फ्रेगरेंस मटेरियल अपने देश का, अगर वो पूरी दुनिया को भारत से ही मिला था। और उसकी जो खुशबू है वो इतनी मनमोहक होती है, इतना ज़्यादा एग्जॉटिक होती है। ऊद की लकड़ियाँ आप देखते होंगे, बखूर देखते होंगे दुबई में जलते हुए, सारे ऊद से ही बने हुए होते हैं। तो वहाँ पर जो क्रीड का भी सेंट था वो काफ़ी फीका पड़ जाता था मेरे लिए, क्योंकि वो बहुत ही लीनियर प्रोग्रेशन था। अवेंटस का उस समय हाइप था, इतनी बढ़िया बढ़िया सेंट्स थे टॉम फोर्ड के, जैसे कि टस्कन लेदर वगैरह, तो वहाँ पे थोड़ा सा फीका पड़ जाता था सेंट, लेकिन काफ़ी लोगों को पसंद आता था, स्पेशली फॉर्मल सेंट जिन लोगों को पसंद है, ऑफिस के लिए नहीं, ऑफिस के बाहर थोड़ा सोफिस्टिकेटेड, थोड़ा सा मच्योर एज ग्रुप के लिए एक मर्दाना सा scent, and which was not in your face animalic leathery musky, तो वहाँ पर एक अच्छा ये ऑफरिंग। बट यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा सिंथेटिक एलिमेंट इंट्रोड्यूस हो जाता है, जो इनिशियली थोड़ा सिंथेटिक लगता है बट धीरे धीरे ठीक होता। तो एज एन ऑयल ये ऑफकोर्स अब हम कंपेयर कर रहे हैं अल्कोहल से यार, मतलब एथेनॉल है इसमें, डीपीजी वगैरह पड़ जाता, तो उसकी जो फ्रेगरेंस तो सेम ही है, मटेरियल सेम ही है, बट जो उसका जो बिहेवियर है वो चेंज हो जाता है, क्योंकि फॉर्मुलेशन चेंज हो जाता है, तो वो अलग तरीके से थोड़ा बिहेव करता है। और यहाँ पर डायरेक्टली आप ऑयल कॉन्सेंट्रेटेड परफ्यूम को सूंघ रहे हैं तो अलग एक्सपीरियंस होता है। थोड़ा सा स्किन पर, कपड़ों पर रहने देंगे तो हो सकता है उसके बाद एक बढ़िया वार्म विंटर या एसी एनवायरनमेंट्स के लिए आपको एक सोफिस्टिकेटेड सेंट मिल जाएगी। मेरे हिसाब से अच्छा सेंट है बट इतना स्पेशल नहीं है। अब स्पेशल सेंट्स की ओर बढ़ते हैं। एक इनमें से बहुत पॉपुलर है Oudh Emirati. और मुझे पता है मैं इस रिव्यू के साथ बहुत लोगों का दिल तोड़ूंगा, बट जो सच है वो आपको बताऊंगा। Oudh Emirati का रंग देख के मुझे ऐसा लगा कि हाँ, कोई ऊद जो अपना रोजा सीरीज़ का किसी परफ्यूम का एक क्लोन होगा, जो मुझे लगता है हो सकता है, क्योंकि उसके यूएई के जो स्पेशल डेडिकेटेड रोजा के ऊद बेस्ड सेंट्स थे वो एक्सक्लूसिव हैं अपने गल्फ कंट्रीज़ के लिए, स्पेशली एमिरेट्स, यूएई, बहुत सारे इस टाइप के कुछ कुछ सेंट्स थे उनके। वो खुशबू आती है, बट मुझे स्ट्रेट अप किस चीज़ की खुशबू आती है पता है? एक पचूली सेंट्रिक खुशबू की। और ये जो पचूली है ये फ्रेंच पचूली है, वाइट पचूली जिसे हम कह सक-, कहते हैं।
पचूली का इत्र, आप Gulab Singh johrimal के पास ही जाके आप ट्राई कीजिएगा, उनका बेहतरीन है पचूली का तेल जो वो बहुत ही कम रेट पर बेचते हैं। पचूली में कॉफ सिरप की खुशबू होती है, जो ट्रेडिशनली हम कॉफ सिरप को इमेजिन करते हैं ना, मीठा, थोड़ी सी शहद, थोड़ा सा उसमें गोल मिर्च, थोड़ा सा लौंग, ये सारी चीज़ें मिला के अगर हम हीट अप कर दें तो वो जो टेस्ट आ जाता है। और यूजुअली जो कॉफ सिरप्स होती हैं, जो फॉर्मुलेशन होता है, उसमें ये सारी चीज़ें डालते हैं वो आर्टिफिशियल फ्लेवर्स या नेचुरल फ्लेवर्स ऑफ जिंजर वगैरह, तो उसी टाइप की इसकी खुशबू है। लेकिन जो पचूली का एलिमेंट है वो थोड़ा सिंथेटिक है और बहुत ही ज़्यादा dominated by musk and other synthetic elements है, जो शुरू में तो अच्छा लगेगा, लेकिन अगर आपने ओवर अप्लाई कर लिया, यानी कि थोड़ा सा भी ज़्यादा लगा लिया, एक ड्रॉप से ज़्यादा लगा लिया, तो ये ओवरवेलमिंग हो जाता है। और इतना लॉन्ग लास्टिंग सेंट है कि बहुत ही पावरफुल और बहुत ही मैं कहूँगा कि डोमिनेटिंग इसका कैरेक्टर है। And it is for musk lovers. ये ब्लैक मस्क जो अपना सिंथेटिक टाइप का आता है उन लोगों को बहुत पसंद आएगा, specially if you love those Body Shop के रेड मस्क, ब्लैक मस्क जो आते थे ना, अगर उसमें हल्की सी बखूर की खुशबू, तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि एक मस्क ऊद आया करता था रजा का, मेरे पास है, पता नहीं अभी मिलता है कि नहीं मिलता है, वेरी एक्सपेंसिव। उसका जो एक स्ट्रे वर्जन आता था उस समय हज़ार पंद्रह सौ डॉलर का आता था, आज के रेट डेट में तो पता नहीं कहाँ होगा, तो वो भी तीस एम एल के आसपास, तो लगभग वैसी इसकी खुशबू है लगभग। और ये स्ट्रिक्टली ऊद लवर्स के लिए, उसमें ऊद जो है वो ओरिजिनल ऊद की खुशबू मत एक्सपेक्ट कीजिएगा इस प्राइस पॉइंट पर, बिकॉज जैसे हमारे जो जेनेरिक ब्रांड्स अपने इत्र बनाने वाले जो मस्जिद वस्जिद के बाहर जो बाहर मिलते हैं ना, जो अपने प्रेयर करके लोग पसंद करते हैं कि बाहर निकलने, या फिर आप पूजा पाठ में भी बहुत चढ़ते हैं, इत्र चढ़ते हैं, महादेव को चढ़ते हैं, बहुत पूजा पाठ में साईं बाबा हो गए, ऐसे सब लोग को खुशबू चढ़ाने का अपने यहाँ कल्चर है और खुशबू लगाने का कल्चर है। तो नमाज़ पढ़ने के पहले लोग खुशबुएँ लगाते हैं जब मिलते हैं फ्राइडे वगैरह को, तो लोग काफ़ी ख़रीदते हैं, वहाँ पर ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं जो पूजा के दुकान होते हैं फूल वाले, या फिर मस्जिद के बाहर जो दुकानें होती हैं। तो उसमें जो आपको ऊद नाम से नेमत वाले बेचते हैं जो नब्बे से डेढ़ सौ, देखिए मासेस का वही बजट रहता है दोस्तों, लेकिन एट द सेम टाइम हमें ये समझना होगा कि ये परफ्यूम लवर्स का चैनल है, जो एक्सपीरियंस लवर्स हैं, जो बहुत ही पैशनेट हैं इस आर्ट के बारे में, इस हॉबी के बारे में, तो उन लोगों के लिए फिर ये सब्जेक्ट थोड़ा सा हाई फाई हो जाता है। The difference between a biology student and the difference between an MD और एन एम एस, मतलब कि master in medical field, so वो वाली चीज़ है। तो वो जो ऊद का रिप्लेसमेंट ऊद के नाम से बिकता है, जो कम्प्लीटली सिंथेटिक पचूली का तेल होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में है, तो ये चीज़ मुझे अनोइंग लगी। अब दो स्पेशल इत्र जिनका आपको इंतज़ार होगा, आप चाह रहे होंगे कि मैं इनके बारे में अच्छा बोलूँ भी, तो जी हाँ बिल्कुल बोलूँगा। एक दोस्तों मुझे Tabac Rose बहुत ही बेहतरीन लगा, दोनों ही नामों में टबाक है और एक है Tabac Red. So this Tabac Red is a beautiful, very high quality, very long lasting clone of mancera का रेड टोबैको करके एक सेंट आता था। अभी हाल फिलहाल में मैंने नीश का हॉट टोबैको रिव्यू किया था, बहुत लोगों ने लिख दिया कि mancera रेड टोबैको जैसी सी खुशबू है, कुछ खास नहीं। Don't listen to that. जब आप एक सेंट को अच्छे से इवैल्यूएट करते हैं, एक्सपीरियंस नोज है, तो आप डिफरेंसेस ऑब्वियसली पिकअप कर लेंगे। हाँ, एक नए इंसान के लिए, नए हॉबीज़ के लिए थोड़ा मुश्किल होता है, हमारे लिए बहुत ईजी है, इतने साल से घुसे हुए हैं इसमें। इस बॉटल के साथ एक प्रॉब्लम भी है, इसका जो कैप है ये प्लास्टिक वाले अगर चेंज करके थोड़ा सा दाम बढ़ाकर अगर Gulab Singh johrimal इसकी जगह ग्लास का या इससे बढ़िया अगर जुगाड़ कर सके तो बेहतर। देखिए ये डब्बे को मैंने बस किसी तरीके से कैप को फंसाया हो क्योंकि वो पूरा टेढ़ा मेढ़ा हो गया अपने आप ही, मैंने कुछ नहीं किया। तो इसकी जो खुशबू है Tabac Rose, very rich, ambery, थोड़ी सी ऊदी और पिंक रोजेस, थोड़ा सा रोज़, मैं कहूँगा कि बल्गेरियन रोज़ नाम से जो फ्रेगरेंसेस मार्केट में मिलते हैं उस तरीके की खुशबू है। और रोज़ लवर्स के लिए है ये बड़ा ही डिलाइटफुल स्वीट एम्बर की भी एक इसमें बेहतरीन बेस है। थोड़ा सा लीनियर लगता है, थोड़ा सा बोरिंग लगता है, लेकिन हाँ थोड़ा सा एग्जॉटिक है ये। और जो लोग Designer फ्रेगरेंसेस से बोर हो चुके हैं उनके लिए एक बहुत ही अच्छी ऑफरिंग लगी मुझे। काफ़ी मैं कहूँगा कि यूनिसेक्स है, लेकिन मुझे थोड़ा सा मैस्कुलिन लगता है, थोड़ा सा इसमें कहीं लगता है कि हाँ टच ऑफ स्मोक है, यानी कि स्मोकीनेस है, हल्की सी बखूर की जैसी खुशबू है। और ये जो अपने 5 स्टार बखूर जो आ, आ, मिलते हैं दुबई में, जो एक टिपिकल स्मेल है उनकी बखूर्स की, जो 5 मतलब लग्जरी क्वालिटी के जो बखूर में कर रहा हूँ, मतलब 8000 का डब्बा, 5000 का डब्बा, उस तरीके की बात कर रहा हूँ, उस तरीके की खुशबू है, काफ़ी लाजवाब खुशबू है, बेहतरीन खुशबू है। बाहर ला अगर आप जा रहे हैं स्पेशली सोशल सेटिंग्स के लिए, बहुत सारे महंगे नीश परफ्यूम्स भी हैं आपके पास, तो आप इस फ्रेग्रेंस को लगा सकते हैं। बट येस, थोड़ा सा मैं कहूँगा लीनियर और बोरिंग है, थोड़ा अतर लाइक है, और it is definitely rose dominated. तो जो लोग रोज़ के डोमिनेंस से फ्रेग्रेंस में डरते हैं, जैसे कि मैं, मुझे बहुत ज़्यादा रोज़ सेंट्रिक फ्रेग्रेंसेज नहीं पसंद है, अनटिल अनलेस कुछ अलग ही स्पेशल मामला हो, तो थोड़ा उससे बच के रहें। फिर लास्ट फ्रेग्रेंस जो मेरा फेवरेट इस पूरी सीरीज से रहा वो है Tabac Red, because ये बिल्कुल भी मुझे नाक को सिंथेटिक नहीं लगा, जो एक बहुत ही अच्छी बात थी, और बहुत ही ज़्यादा क्लोज लगा mancera के रेड टोबैको के, which in itself is not a very complicated fragrance. बहुत ही अच्छी इसकी क्वालिटी है, ये अच्छे ऑयल्स इन्होंने प्रोक्योर किए हैं।
कम दामों पर वो आपको एक्सपीरियंस मिल जाएगा। टोबैको लीफ, मीठा एम्बर, हल्का सा वनीला, सिंथेटिक कुछ एलिमेंट्स यानी कि सिंथेटिक वुड्स। खुशबू इसकी बहुत ही प्यारी, लाजवाब, sophisticated for gentleman. Well dressed हैं आप, सूट वगैरह पहन के बाहर जा रहे हैं, आप चाहते हैं कि भाई इत्र की दुनिया से हमें कोई ऐसा सेंट दो जो हम हर दिन लगा कर जाएँ और कोई पूछे तो मैं कहूँ कि भाई मैंने कुछ बड़ा महंगा सा फ्रेंच परफ्यूम मंगाया है अपने दोस्त से, वो मैंने लगाया। तो this is that fragrance, this is called Tabac Red, यानी कि जलती हुई तंबाकू की खुशबू। थोड़ा बहुत इसमें आपको वो हुक्का या शीशा या नारगीले की जलती हुई फ्लेवर्स मिल जाएंगी। सो वही आइडिया था इस फ्रेग्रेंस के पीछे। काफ़ी ऑथेंटिक और लाजवाब ये सेंट था। रेड टोबैको मुझे लगता है mancera का one of the most popular scents है। वो चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी और परफॉर्मेंस बलिस्टिक है। ये जो पैक था ये मोस्टली विंटर वाले सेंट्स थे, डार्क कलर विंटर में, और इसमें जो सारे सेंट्स थे ज़्यादा। बकरा रूज एक एक्सेप्शन है, इसको किसी भी मौसम में लगाया जा सकता है, बट विंटर्स में स्पेशली बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहता है। समर ओरिएंटेड थे ये चार फ्रेगरेंसेस। एक ही फ्रेगरेंस का रिव्यू इसमें से करना बाकी है, वो मैं कभी कर दूंगा, जो ऑर्किड वाला है। और ऐसे दो डब्बे और पड़े हैं जिनमें से मैंने कुछ फ्रेगरेंसेस टेस्ट कर ली और कुछ बचे हुए हैं दोस्तों। जब भी मुझे मौका मिलेगा मैं उसका रिव्यू कर दूंगा, फिर ही मैं आगे बढ़ूंगा। बाकी बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स जो हैं भेजे गए हैं और आए हैं मेरे पास रिव्यू करने के लिए, नेचुरल फ्रेगरेंसेस आए हैं। तो जो हमारे परफ्यूम लवर्स हैं, जो इस चैनल से बहुत दिनों से जुड़े हुए हैं, अपना प्यार और अपना साथ बनाए रखिए। आप लोगों के लिए बेहतरीन पेशकश लेकर हम आएंगे, डिस्कस करेंगे और मैं अपने डिटेल्ड ऑनेस्ट थॉट्स दूंगा। अगर इस तरीके के रिव्यूज़ आपको देखना पसंद है। क्वालिटी के लिए माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों, मैं बहुत ही ज़्यादा अब अपना बड़ा सेटअप लेके नहीं चल सकता हूँ। हालांकि मैं सेटअप कर रहा हूँ कुछ ऐसा जिसमें आपको बहुत अच्छी क्वालिटी दिखेगी वीडियोस की, ऑडियो की। मैंने अभी कोशिश की जल्दी से जल्दी इसका वीडियो बना दूँ फ़ोन पर, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन I hope आज मज़ा आया हो। वीडियो को ज़रूर पसंद करें, यानी कि लाइक करें, सब्सक्राइब करें जो नए हमारे व्यूअर्स हैं और परफ्यूम के बारे में जानना चाहते हैं, और इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ मिले ताकि हम एल्गोरिदम में बने रहें और हमारे चैनल को परफ्यूम लवर्स जो हमारे नए बनने वाले हैं, नए जुड़ने वाले हैं इस हॉबी से, वो इधर उधर मिसलीड ना हो, अच्छी इन्फॉर्मेशन उनको मिले, जेन्युइन रिव्यूज़ उनको मिले, नॉन प्रमोशनल, नॉन बायस। तो दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं एक और धमाकेदार रिव्यू के साथ। तब तक के लिए take care, good bye, take care, stay strong, मस्त रहिए, खुश रहिए और अच्छी खुशबुएं लगाते रहिए। फिर मिलेंगे जल्द।